नमस्कार दोस्तों, हिमाचल प्रदेश में कोरोना महामारी के कारण पंचायत चुनाव टल सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, वीडियो में पूरी जानकारी दूंगा, वीडियो को एंड तक देखें, बिल्कुल भी स्किप मत करना। और दोस्तों एक आपसे रिक्वेस्ट है कि अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब भी जरूर कर दें। दोस्तों हिमाचल प्रदेश में कर्फ्यू के कारण जो है तो इंटरनल एक्सरसाइज का काम पूरा बंद पड़ा है। जी दोस्तों, चुनाव की जो इंटरनल एक्सरसाइज है उसका पूरा काम ठप पड़ा हुआ है। अब ये इंटरनल एक्सरसाइज है, ये काम कैसे करता है, चलिए वो जान लेते हैं। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जो इलेक्ट्रोल रोल मैनेजमेंट सिस्टम, तो ठीक है दोस्तों, ई आर एम एस जो होता है उसकी ट्रेनिंग एक महीने से बंद है। अब ई आर एम एस क्या है, एक सॉफ्टवेयर के जरिए चुनाव आयोग ऑनलाइन मतदाता सूची तैयार करता है। ठीक है, मार्च के दूसरे सप्ताह में चुनाव आयोग ने ई ई आर एम एस की जो कर्मचारियों के एक बैच को ट्रेनिंग भी दे चुका है। तो दोस्तों एक बैच को ये ट्रेनिंग मिल चुकी है, लेकिन 23 मार्च को देशव्यापी जो लॉकडाउन हुआ उसके बाद से सभी आंतरिक तैयारियां जो है तो उसको रोक दिया गया था। अब आयोग भी इस बात को लेकर चिंतित है कि यदि जून तक, ठीक है दोस्तों याद रखिए, जून तक अगर कोरोना से हालात सामान्य नहीं हुए तो चुनाव टालने की नौबत आ सकती है। ठीक है दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि मौजूदा जो ग्राम सभाओं का पाँच साल का जो कार्यकाल है वो 22 जनवरी 2021 को पूरा होने जा रहा है। अब 23 जनवरी को हर हाल में ग्राम सभाओं के नए प्रतिनिधियों को शपथ दिलानी ही पड़ेगी, इसके लिए चुनाव करवाने ही पड़ेंगे। परंतु दोस्तों जिस तरह से हालात है उस तरह से ऐसा माना जा रहा है कि पंचायत चुनाव टल सकते हैं। अब ये किस एक्ट के थ्रू टल सकते हैं वो भी जान लीजिए आप। इसमें एक्ट ऑफ गॉड यानी कि बाढ़ व भूकंप जैसी आपदा की स्थिति में चुनाव जो टालने का है वो प्रावधान पहले ही किया गया है। ऐसे में वैश्विक महामारी कोविड नाइन्टीन भी चुनाव टालने का कारण बन सकता है, क्योंकि ये भी एक एक्ट ऑफ गॉड के अंतर्गत आता है दोस्तों। ठीक है, तो दोस्तों देखना है कि क्या कुछ इसमें रहता है। वहीं मैं आपको बता दूं कि तीन हज़ार दो सौ छब्बीस पंचायतों में इस बार चुनाव होने हैं। ठीक है, और जो ये नवंबर और दिसंबर में चुनाव होने हैं, परंतु अगर जून तक जो है तो स्थिति सामान्य नहीं होती है तो ये टाले जाएंगे, ऐसा कहना है जो सचिव हैं निर्वाचन आयोग के। ठीक है दोस्तों, उनका ऐसा कहना है। तो दोस्तों देखते हैं कि अब इस पर क्या कुछ फैसला लिया जा सकता है। फिलहाल के लिए तो हम जून का इंतजार कर सकते हैं, जैसे कि इसके ऊपर कोई फैसला आएगा हम उसके रिलेटेड भी आपको पूरी जानकारी देंगे। तो दोस्तों तब तक के लिए हमारे चैनल के साथ बने रहिए, सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर भी करिए। धन्यवाद।